हेगारी नमसकार, आप लोगों का टार्टवर क्लास के प्यारे से यूटीब प्राइब प्रस्ण आने वाला प्यारे बच्छो, आप अप्समन लिजिए कि एसा ही सेम् टू सारे प्रश्ण आपके आने वाले प्यारे बच्छो पहला स्वाल की तरफ पढ़ते हैं बहुबिकल्पी खंड़ा का सबसे पहला प्रस्ण क्या करा प्यारबच्छो निमलिखित प्रस्णों में से प्रतेक के चार बहेकल्पी पुत्तर दिये गए हैं उनमें से सही विकल्पी चुन कर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए सबसे पहला स्वाल किसी पुरांक M के लिए धनात्मक बिसम पुरांक का रूप होगा किसी पुरांक M के लिए धनात्मक बिसम पुरांक का रूप होगा यानि प्यारे बच्चो आप यहां से ध्यान से लिखे इसका जो option है चारो option में से यह जो चौथा option है वो बिल्कुल correct है क्यूंकि प्यारे बच्चो M की value आप जैसे M की value 0, 1, 2, 3 आप रखना है start करोगे M की value 0, 1, 2, 3 सभी 3, 4 option में रखेंगे तो यहां पर जैसे 0 रखोगे तो 1 मिलेगा जैसे आप 1 रखोगे तो 2 मिलेगा एक रखोगे तो क्या मिलेगा प्यारे बच्चो 2 मिलेगा तो उस प्रकार से आपका यह जो पूरा option है तो जब आप M के अस्तान पर 0 रखोगे तो यहां 2, 1, 3 हो जाएगा M के अस्तान पर 1 रखोगे तो 3 होगा, 0 रखोगे तो 1 आएगा मतलब मिलेगा जो किसी भी पुरांक M के लिए जो धनात्मक विसम पुरांक होता है वो 2 M प्लस 1 के रूप का होता है इसको याद रखेगा पर बच्चों ध्यान से कि अगला क्या करा है कि कि किसी दो धनात्मक पुरांक A और B के लिए अदितिये पून संख्याए Q तथा R कास्तित जो होता है जो निमने संबन में दर्शाया जा सकता है A equal to BQ प्लस R ये युकलिट विवाजन अलगोरिफम है तथा R होगा तो ध्यान देना जो ये R होता है वो B से कभी बड़ा नहीं होता वो जो रिमे जो होगा वो जीरो से छोटा होता है जीरो से क्या होता है प्यार बच्छो जीरो से क्या होगा ध्यान से देखिए R जो होता है वो क्या होता है जीरो से क्या होता है बड़ा होता है कभी भी रिमेंडर जीरो नहीं मतलब जीरो से बड़ा हो गया तो जीरो की कुल होगा इस प यहां पर के का मायान क्या हो भा चेहा यहां पर एक वर्ड कहा है संपाती रेखाएं संपाती रेखाएंक होता है कि इनके जो A1, A2, B1, B2 और C1, C2 होते हैं वो आपस में क्या होते हैं इक्वल होते हैं तो प्यारे बच्छो ध्यान से देखी यह दोनों समीकरण हम लिख ले रहे हैं ध्यान से दिखेगा यह आपको प्रेशन दिखाई पड़ा है तो गर नंबर का गर नंबर का प्र माइनस सोलर यह है ठीक ऐसे है प्रस्णाव का ध्यान से दिखेगे संपाती के लिए प्यारे बच्छो संपाती के लिए कंडीशन होता भी संपाती के लिए होता है कि जो A1 अपान A2 इक्वल टू B1 अपान B2 होता है तो ध्यान से दिखेगे यहां 3 है यहां 6 है यह आपका A यह आपका एक है तो तीन बटे कितना हो जाएगा अच्छ है ज्ट दिएंज मैने से लिए कर नम कर दो के की वेलू कितने आ जाएगी दो जो भी आपका है आप साथ कौन सा लूसी ही तो बिल्कुल करेक्ट गहा नमबर कराना है तो क्या है 3x square minus 6x plus k equal to 0 ध्यांस दमने यही प्रस्षन है इसमें के का मान गयात करना है ध्यांस दिखना कि जब ऐसे कोई भी condition आ जाए तो जब मूल बराबर होते हैं यदि मूल क्या हो बराबर है यदि मूल आपस में बराबर हूँ यदि मूल आपस में क्या हो बराबर हो यदि प्यारे बच्चों जो मूल आपस में बराबर होता है तो इनका जो बिविक्तर होता 20 square minus 4C वो 0 के equal होता है यह अपने पुरे जब मैं थियोरी पढ़ा रहा होगा तो यहाँ पढ़ाया था प्यारे बच्चों अब B की value देखें यहाँ A की value 3 है B की value 6 है और C की value K है चले तो B के स्थान पर क्या रखेंगे minus 6 का वर करेंगे minus 4 A के स्थान पर 3 और C C के स्थान पर क्या है K है equal to 0 ध्यांज देखें 6 का वर कर देंगे प्यारे बच्चों कितना आजाएगा तो प्यारे बच्चों जो भी option हो आप मिला लीजिए देखें आपसन नमबर कौनसा है के equal to 3 यानि यह आपका first number क्या है बिल्कुल correct है तो गाइस देखें पांचवानी अंगा नमबर प्रस्ट क्या करा कि यदि x plus 1 upon x equal to 7 हो तो x square plus 1 upon x square का मान क्या होगा आपको चार्ट फॉपसन दिया गया प्यारे बच्चों बहुत ही अच्छा वँत ही सस्ता प्रष्न है अम इसको यहीं पर clear कर देते हैं कि देखो यहाँ पर क्या है कि दोनों का आप work कर दीजिए दोनों तरफ क्या कर दीजिए वर्ग कर दीजे तो जैसे ही आप इनको क्या कर देंगे पैर बच्चो वर्ग कर देंगे तो क्या हाद देखिये यह x square हो जाएगा प्लस 1 बटे x square होगा प्लस 2ab तो 2a a का सतान पर कुन है x है b का सतान पर 1 बटे x है equal to 7 का वर्ड करेंगे 49 आ जाएगा यह x x यह जो 59 कहां गया है यह प्लस दो उधर जाएगा तो 49 माइनस दो हो जाएगा नुचास में तो गटा देंगे 47 यानि प्यारे बच्चो जो आपका एंसोर आएगा वह 47 आएगा यह आप से नंबर करेक्ट है आप मिला लेजिए आगे चर्ण नमबर क्या करा कि चित्र में ABC के आधार पे BC के समांतर रेखा खंड PQ खिचा गया ये ABC को इत्रव्योज है BC के पहलल ये PQ लाइन खिची गई है यदि PQ अनुपाते BC, PQ अनुपाते BC एक अनुपाते 3 है प्यारे बच्चो PQ और BC का जो रेशियो है वो एक बटे 3 है यानि एक अनुपाते 3 है आगे करा है कि A.P. और P.B. तो A.P. और P.B. इनका अनुपात क्या होगा? तो धिहान से रिखेगा इनका जो अनुपात होगा प्यारे बच्चो वही होगा जो इन दोनों का अनुपात है अर्थात क्या हो जाएगा प्यरवच्चो एक अनुपाते क्या होगा दो आपसर नमबर आपका कौन सा पहला करेक्ट है आगे क्या करा बिंदू 3 और 4 की y अच्छ से दूरी है बिंदू 3 और 4 की y अच्छ तो ध्यान से देखिए अग आपका एक्स अच्छ होता है यह एक्स अच्छ होता है ठीक अब क्या होता है कि यह बिन्दू मूल बिन्दू होता है जिरो जिरो यहां एक होगा यहां दो होगा यहां तीन होगा यहां चार होगा यहां भी एक होगा यहां दो होगा यहां तीन होगा यहां चार होगा य य जो 4, य का कॉड़्देत है, य जो 4 है, य का कॉरड़नेट है, य अच्छ से इस बिंद की जो दूरी है, वह 3 है, तो आप संट नंबर देखी, कौनव. तो कितना है, तीन इकाई, यहां दिया ने, ति sacred एक यह दिकाई, आप यहां लगा देखे, आगे क्या करा ध्यान देखे अगला प्रश्ण क्या करा कि यदि तीन कॉट ए बराबर चार तो सिक एका मान ग्यात किजिए तो बिल्कुल आसान से मैं इसको ग्यात कर लेंगे ध्यान देना कि देखे एक एक नंबर के सारे प्रश्ण है तो तीन कॉट ए बराबर चार तो सिक का मानग्यात करना है तो अध्यान से दिखिए कि इंदर चला जाएगा कौट ए बराबर होता है चार बटे थीत अब धियान से दिखें कॉट ये बराबर फार्मूला होता है आधार बटे लंब क्या होता है आधार बटे लंब यानि आधार चार दिया है लंब थीन दिया है तो आपका कंड कितना हो जाएगा कंड का फार्मूला होता है प्रवचो कंड का फार्मूला होता ह तो 16 यह 9 आ जाएगा 16 9 प्लस कर देंगे तो 25 आएगा इस कुन रोट से बाहर करेंगे तो 5 आ जाएगा कंड की वैलू 5 आ गई प्रमुला है तो यह ऑपक कस्का होता है और साइन तू ठीटा का तर अफांवल ऑता है किसका फामला का स्फामला क्या होता है अगला प्रिम अपसी क्या ना तो सुरे का उन्यन कोड होगा ध्यान से दिखे क्या करा है कि कोई खंबे की उचाई प्रशन ध्यान से दिखेगा क्या करा है यहां आपका जगर है इस पेस बचा हुआ है यहां पर दिखे करा कि यदि कोई खंबे की उचाई परचाई के क्या हो जाए बराबर हो जाए खं विल्कुल आप आसान तरीके से बता सकते हैं, ध्यान दीकितक इरुक को हम लगाना पड़िया ताईए हम हल करते हैं क्या करा है ठीश्ण अने पड़ी लिया ध्यान से देखना है भलक्रना हैतों क्या है प्रस नंबर आपका कौं सा था फैर बच्व प्रस नंबर आपका था। कुण सा प्रेश नंबर था आपका यूत र司 हिए नमबर क्या था यूत रिख्या करा प्यार मटचो कि यदि उर्दवा धरखंबे की यह गपा अंगर यह बदफशाई हो गया यह परचाई हो गई यह और यह दोनों आपस में सेम हो जाए तो उस समय होगा उन्यंग कोड़ यह थीटा बटाना है तो मैं मानता हूँ अगर खंब्बे के उत्धा धर उचाई H है प्यार बच्छो है ठिक तो क्या होगा त्द देखे 10 थीटा बराबर होता है लंब बटे आधा है तो यहां लंब बटे क्या हो जाएगा आधा लंब कितना है H और ये इसके वराबर हो जा रहा थी ये भी है चोई ये cancel होके एक हो जाएगा तो प्यारे बच्छो 10 ठीटा एक किसका मान होता है त्यांज देखे एक 10 45 का मान होता है 10 10 cancel तो ठीटा इकल डू कितना जाएगा 45 तो प्यारे बच्छो ठीटा का वैलू कितनी आ ठीट आगे क्या करा आगे करा कि टर नंबर एकई सेंटीमिटर त्रिज्जा वाले बृत के किसी चाप दौरा केंदर पर बना कोड़ साथ हंस है तो चाप की लंबाई क्या होगी ध्यान से दिखेगा ऐसे प्रस्ण बहुत भी बहतरी नहीं टर नंबर कहरा प्यारे बच्छ चाप की लंबाई तो प्यारे बच्छो जो चाप की लंबाई के लिए फामुला हम लोग उप्योग करते हैं देखेए सबसे पहला इंपॉर्टेंट बात है कि आपको फामुला याद होना चाहिए उसका ठीटा बटे तीन सो साथ गुने टू पाई आर क्या होता है गुने चाहिए और यह तीन से टीन के अंशल हो जाएगा पूरा कितना जाएगा बाईस जो भी एंसर होगा वह बाईस होगा देखे मिला लीजे क्या है बाईस मिला है आपके प्रसुन में तो प्यारे बच्छो देखे बाईस सेंटीम्टर यहां यह आपसं क्रेक्ट हो जाएगा अगला क्या करा है किठा नंबर क्या करा पैर बच्चो की एक घड़ी की मिनट की सुई की लंबाई 14 cm है तो मिनट की सुई द्वारा रची तच्छेतरफल क्या होगा एक मिनट में सुई की द्वारा रची तच्छेतरफल कितना होगा ध्यांज की पैर बच्चो तो ध्यांज मिनट के सुय की जो लंबाई है वो कितना है शुई की जो लंबाई है वो 14 पेटर है ना आगे कह रहा मिनट की सुय के लंबाई 14 advertisements है और करहा कि एक मिनट में रच्चे तच्छे भल तो एक मिनट में तो भहुत आसान طro conclusions हम जानते हैं कि 10 मिनट में 10 मिनट में सुई के द्वारा अंतरित कोड जो होता है प्यारे बच्चो अंतरित कोड कितना होता जानते हैं 60 हमस होता है अब 10 मिनट की बात अगर हम यही करें एक मिनट में तो एक मिनट में क्या हो जाएगा पैर बच्चो एक मिनट में सुई के द्वारा अंतरित कोड़ हो जाएगा दस से भाग हो जाएगा तो 60 बटे 10 हो जाएगा कैंसल हो जाएगा 6 तो 6 आ जाएगा कितना 6 डिगरी अब हम फामुला लगा देंगे ठीटा बटे 306 पाई आर इसक्या ठीटा की बेलू वही 6 बटे 306 गुड़े पाई की बेलू 22 बटे 7 त्रिज्जा कितनी है 14 गुड़े चौड़े साथ दुनी 14 कैंसल हो जाएगा ठीक यह आजाएगा 6 ठीक दो एक के दो तीस दुनी 60 ग्यारा दुनी 22 यहां 15 दुनी कितना हो जाएगा यहां आजाएगा 14 बटे 15 कितना 14 बटे कितना आ जाएगा 15 यह ला जाएगा कुछ तो दwe बuke है यह बोल को हfähी 11 है seem113 में देखते कितना आंसर आता प는ग तो फ Gwen जब इन सब को आत्पर होगे तो 10 10.26 आएगा ठीक तो आईए दिखते हैं 10.26 कि इस option में मिल रहा है तो प्रवच्छो ध्यान से देख पा रहे होंगे तो 10.26 सिमी स्क्यार ये है option नमबर 1 करेक्ट है आगे क्या कर रहा है कि 10 cm कोर के घन की लकड़ी को टुकड़े से काट कर अधिक्तम आयतन का एक संकू बनाया गया तो संकू का item क्या होगा ये भी बहुत ही बढ़िया सवाल है बहुत जबर जस्त है घन का कोई किनारा है घन का किनारा है तो प्रवच्छो वही जो घन की किनारा होगा घन का किनारा जो प्रवच्छो घन का जो किनारा है वो संकू की उचाई हो जाएगी बराबर संकू की उचाई तो घन का किनारा बराबर क्या हो जाएगा संकू की उचाई तो ध्यान से रिखे तो घन का किनारा कितना है 10 cm, तो उचाई भी संकू की वही हो जाएगे, ठीक, अब बात आ रही प्यारे बच्चों कि घन का जो ब्यास है, घन का जो किनारा है, वो संकू का ब्यास होगा, जो घन का किनारा है, वो किसका हो जाएगा, संकू का ब्यास, संकू का ब्यास हो जाएगा, अगर आप ध्यान से यहां देखिए तो घं का किनारा 10 है तो ब्यास D माल लेते हैं दी दस है और तो तरिज्जा हो जाती पेर रचो D बटे 2 बराबबर कितना जाएगा पानगे है संकू का आयतन पूछा है पेर विजू तो संकू का आयतन तो तो Tu बटे 3, pi r square h, एक बटे 3, pi की value 22, बटे 7, ठीक, r, r की value कितनी प्यारवचो, 5 गुड़े 5, h की value कितनी है, 10, चले हल कर लेते हैं, प्यारवचो, तो दियान से दिखे, इन सब को हल करेंगे, तो सब को हल करेंगे, इन सब को हल करेंगे, तो 261,9,0 आएगा, कितना आएगा, 9,0 सेमी, क्या, ऐसा कोई option मिल रहा है, 261,9,0 देखे, 261,9,0 जो की option नमबर 3 है, यह विल्कुल आपका correct answer है, आप इसको लगा सकते हैं, ठीक, अब आगे, आगे क्या कर रहा है, प्यारवचो, एन प्रिच्छडों का माध्धि, बार x है, यदि प्रतेक प्रिच्छड को ए प्रिच्छड जो है, प्यारवचो, वो इस प्रकार थे, यह प्रिच्छड जो थे, वो अग्की इस प्रकार, a1, फिर a2, फिर dot dot dot, an थे, ना, अगर इनका जब हम माध्धि निक्या लेंगे, इनका माध्धि बार x था, इनका माध्धि बार x होगा, तो यह हो जाता है, बा इनका माध्धि का फामुला होता है, सभी पदों का यह, an बटे क्या हो जाता है, यह हो जाता है, फामुला, बार x का फामुला, परन्तु यहां पर, यह तो ऐसे लिख दो, a1, प्लस, a2, प्लस, a3, प्लस, dot dot, dot, an, बटे, यह हो जाएगा, an इतने प्रिच्छडों का माध् प्रिच्छर क्या कर दे, a, a बढ़ा दे, तो जो a1 है, वो a1 प्लस, a हो जाए, जो a2 है, वो a2 प्लस, a हो जाए, ऐसे dot dot करके, जो an है, वो an प्लस, a हो जाए, तब माध्य का होगा, उसको भी हम निकाल लेते हैं, जब a, a बढ़ा देंगे, प्यारे बच्चों, तब माध अब यहां देखिए, a, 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 a सब में क्या है, कामन कर लेते हैं, क्या हो जाएगा, a1 प्लस, a2 प्लस, dot, dot क्या हो जाएगा, an, प्लस, बढ़ा बच्चों, प्लस, a कामन था, ठीक, यह हो गए, अब देखिए, यह पूरा x के ही बराबर है, यह सारा step x के बराबर, बार x के अब आपने भी उपर देखा था, प्यार बच्चों, कि यह बार x के कुल है, इतना बार x के तो भई, बार x प्लस क्या हो जाएगा, a, यानि कहने का मतलब है, कि अगर प्रिच्चण में a, a बढ़ा देंगे, तो माध्धी भी a क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, तो ऐसा को जिसके हर में दो या पांच आया हो, यहां से दिखे, दो पांच आया हो, उसके तरी को नवा आया हो, यह यहां दो पांच और साथ आ गया है, इसलिए यह प्रिवेश संख्या नहीं हो सकती, यहां दिखे, यहां पर भी अगर 210 का आप गुड़न खंड करेंगे, प्यार आ गया ना, तो प्यार बच्चो यह भी आपका नहीं होगा, ठीक, इसी प्रकार यह नहीं होगा, यह होगा, ठीक, यह, तो प्यार बच्चो यह परिमेश संख्या होगी, इसका ट्रिक होता है, कि जिसके हर में दो और पांच के स्वराव कोई आता है, तो आपका परिमेश स जाएगा एक बटे दो यहां भी आएगा तीन बटे च्छा तो प्यारे बच्छो जब A1 upon A2 equal B1 upon B2 हो ठीक क्या तरह है कि A1 equal A1 upon A2 equal B1 upon B2 हो उसका जो होता है प्यारे बच्छो उसका अनेखल होता है क्या होता है इसका अफसर ये correct हो जाएगा पेर बच अब आगे देखे अगला करहा है यदी एक बटे एक इसना प्लस चह बराबर एक बटे 10 तो X का मान क्या होगा तो X क्रोस मॉल्टिप्लाइग कर देते हैं ध्यान से बहुत ही बेहतरीन लग जाएगा अगले प्रिश्णी की तरफ चलते हैं अगला प्रिश्णी क्या कर रहा है ध्यान से लिखी प्रिश्णी क्या रहा है कि चित्र में A, H, K और A, B, C दोनों समरूप हैं A, K equal to 10 यानि A, K equal to 10 है B, C equal to 3.5 है H, K है, H, K कितना है? 7 है आगे कारा A, C कामान कितना होगा प्रिश्णी तो जब कोई भी समरोग प्रभुज होता है तो उनकी जो भुजाओं का अनुपात होता अपरस में ब्राबर होता है ठिक अरथात हम कर सकते हैं कि हाँ HK अपान, HK अपान क्या हो जाएगा, BC अपान, HK क्या हो जाएगा, HK की वैलू कितनी है, 7, यहां कितनी है, 3,10, 5, यहां, HK की वैलू 10, AC की वैलू नहीं पता हो जाएगा, यह देखिए, यह पॉइंट कटाएंगे, तो उपर 10 लग जाएगा, 35, 35, 35, सकते हैं, 2, 1, 2, 2, 5, 10, तो एके की वैलू पांच आएगी, तो पांच सेंटिमिटर आजएगी, यह हो गया, तो मधविंद का फामला क्या होता है, परवेच्चक, इनको इनको जोड कर यह दवते हो जाता है, ठीक, तो ध्यान से दिखे, Q और R का नबर है, ना, तो Q और R का मधविंद है, यह मधविंद होता है यह प्लस, तो ध्यान देख, माइनस 6 प्लस होता है माइनस 2 बटे कितना होता है प्रवच 2 यह माधिबंद का फामुला होता है X1 प्लस X2 बटे 2 Y1 प्लस Y2 बटे 2 तो 5 प्लस 3 बटे 2 तो मैंने यह जो है यह equal to दिया है alpha और 3 और यह 4 यह कुछ इस प्रकार भी है इस नूमा सवाल है इन दोनों यह माधिबंद X1 प्लस X2 है यह Y1 प्लस Y2 है ठीक आपके प्रश्में दिया है माइनस 6 में से माइनस 2 कितने हो जाएंगे माइनस 8 बटे 2 हो जाएगा कामा 5 3 8 बटे 2 हो जाएगा ठीक equal to इधर अलफा बटे 3 आजाएगा कामा 4 आजाएगा ठीक आठ बटे 2 4 आजाएगा यह 4 आजाएगा तीरहा माइनस 4 और यहाँ क्या जाएगा प्लस 4 कामा equal to क्या जाएगा अलफा बटे 3 कामा 4 ठीक यह X का कोडिनेट है प्यारे बटे यह Y कहता वो माइनस बारहा है, तो क्या हैं, अपसों नबर देखेए, यह है आपका, स्लिधन नबर अपसों क्या हैं, लास्ट क्या करएप, नगत जहाएव है, लॉस्ट नवी चलिए बहूत सरल प्रत्षा है एकदम आसान सा है टेन ठीटा इकोल टूटू अपान बीषा भीवर JONHHHH न के लॉस्ट आ अव दिखें टीटा एकषुबटू कितना है यह आपका लंब है यह आपका लंब है और वह नयद्क क contraction आधार daright और लंब हो जाएगा a square ठीक यह हो जाएगा a square अब आपके पास क्या पूछा साइन ठीटा और कॉस्ट ठीटा का माँचे साइन ठीटा बराबर होता है लंब बटे कण लंब बटे कण तो लंब कितना है a अब जो आपके प्रस्ण में दिया गया था पहले उसको दिख लीजे क्या पूछा यही पूछा है ना कि प्यार बच्चो यह बी साइन ठीटा माइनस a cos theta पूरे के बटे क्या है b sin theta प्लस a cos theta का मान बताना है तो प्यार बच्चो यह मैंने यहां पर लिखा है इसी का मान बताना है क्यों आपको value रखना है दिखके दिखे तो b है sin theta की value यहां से लिखे तो a upon under root में कितना है b square plus a square यह है minus a cos theta का मान कितना है प्यार बच्चो cos theta का मान है a गुड़े b बटे under root में b square plus a square ठीक पूरे के बटे b ठीक अब देखे b क्या है प्यार ध्यान देखे b sin theta का मान कितना है वही है a ठीक अंडर root में कितना आ जाएगा b square plus a square ठीक फिर वही यहां a आ जाएगा फिर काॉस theta के स्थाथ b under root में a square plus b square ठीक बैलो रख दिए अब आप देखे प्यालोचे यहां हर बराबर है यहां भी हर बराबर है तो आपका अंस जुड़ जाएगा तो आपका अंस जुड़ है तो आई वी नंबर क्या है जिरो है जो कि बिल्कुल करेक्ट है प्यारे बच्चो इस प्रकार आपका जो बहुत भी गलबी प्रस्ण पून रूप से complete हो जाता है अब हम बात करेंगे अगले खंड तो प्यारे बच्चो ध्यान से देखिए कि अगला प्रस्ण आपका क्य प्ते दीजिए प्यारे बच्चो तो इस प्रस्ण का जवाब आपको पढ़ाया गया प्यारे बच्चो आप इस परस्ण को जरूर तयार कर लीजेगा आपके exam में ये प्रस्ण पूचorg 12ी कीजेगा ये भी exam में जबर जस्त question पुछता है पएरे बचो इसको भी आप तयार जरू करिजे का दो नमबर का है आगे दो संख्याओं का अंतर 26 है एक संख्या दूसरी संख्या के तीन गुनी है तो संख्या नंगे ग्यात करना है बहुत ही घजब सवाल है दो संख्याओं का अंतर कितना ह है एक संख्या दूसरी संख्या के कितनी है तो दूसरी संख्या के कितनी है तो दूसरी संख्या क्या है दूसरी संख्या के तरीके से लगा सकते हैं प्यार बच्चो तो ये आजाएगा आगे क्या करा कि यदि समी करण एम स्क्राइब माइनस 3, X स्क्राइब 3MX प्लस 3M-1 ब्राबर 0 के के मूल एक दूसरे के वित्करम हो तो एम का मान ग्यात किजिए ये भी आप तयार किजेगा पैर बच्चो अगला क्या करा चित्र में तर्भुच PQR की जो भुजा है PR और QR का भिंदू S तथा T है यदि कोड P RTS के वरावर तो सिद्ध किजे कि ये इतना तर्भू समरूप होता पैर बच्चो ये भी प्रिष्ण मैंने आपको प्रिष्णावली में बताया है प्रिष्णावली की दौरान तो आप समरूप रुष्ण कर सकते कि जह्में से ये वाला इंगल और ये वाला इंगल दोनों बराबर दिया है और ये भुजा उभंदिश्ण है ये वाली भुजा उबने दोठ हो गये बराबर हो गए प्रिवर पैर बच्चो आगे ध्यान देजे प्यारबच्छों, अगला क्या रख, sin theta minus 2 sin q theta equal to क्या है प्यारबच्छों तो ध्यान से अगर देखे तो यहां से लेके यहां तक देखे तो प्यारबच्छों बहुत ही, यहां से अगर हम sin theta common कर ले, यहां से sin theta common कर ले, यहां से cos theta common कर ले, तो जो ही प्यारबच्छों, यहां से sin theta common लोगे, बचेगा 1 minus 2 sin square theta, उपर बचेगा, वही चीज़ नीचे बचेगा 2 cos square theta minus 1, ठीक, और यहां बच जाएगा क्या प्यारबच्छों, sin theta, यहां और बटे cos theta, यह आपने common लिया था, ठीक, यह आपका, यह 1 minus 2 sin square theta, यह किसका formula होता है, प्यारबच्छों, cos 2 theta का होता है, यह भी cos 2 theta का होता है, जो की कर जाएगा, प्यारबच्छों, आपका मिला क्या जाएगा, sin theta, बटे cos theta, जो की 10 theta की बढ़बर होता है, यह दोनों कर जाएगे, cos 2 theta की formula है, यह आपका 10 theta की बढब नहीं आपके एक्जाम में कई बार पूछा क्या करा दी गई आकरती एक बीसी में 14 cm तरिज्जा वाले एक ब्रित का चत्रृतांस है तथा बीसी को ब्यास मानकर एक अर्थ ब्रित खीचा गया है देखिए क्या करा एक कोई तर्भुज है जिसका जो 14 cm ब्यास है चौदर बीसी को ब्यास मानकर एक क्या कर रहा आप तरे बच्चो एक अर्ध ब्रित खीचा चायांकित भाग का क्या ग्याद करना च्छेथफल ग्याद करना तो आपको करना क्या है आपको ये वाले भाग का च्छेथफल ग्याद करना ये वाले तो ये वाले भाग का तरभोज के छितफल को बाहर कर दीजेगा और साथ में साथ में प्यारे बच्चो ये आपको जो है ये वाले भाग का छितफल बाहर कर दीजेगा तो आपको ये च्छांकित भाग का मिल जाएगा अन्यता प्यार बच्चो ये वाला प्रशन मैंने आपको बता के रखा आप व तरभुज ABC कि संगत भुजाओं के दो बटी तीन गुनी रचना की चनल के प्यारबच्चो इस समय यह प्रशन हम बता सकते हैं प्यारबच्चो यह नहीं पढ़ाया परंतु एक बार आप जरूर प्रयास किजेगा अगर आपको कहीं इस प्रशने के लिए पर्सनली इस सब्सक्राइबин व्यूर्ट सब्सक्राइब सरय दिये इसको लें चांग ड्रसनल सब्सक्राइब माधिका ग्याद करने के लिए बेंजक होती है जो की होता है माधिका एकुल टू होता है एल एन बाई टू माइनस सी एफ इन्टू एच बटे एफ यह होता फामुला प्रवचो और बिल्कुल इसको आसान तरीके से हल कर सकते हैं ऐसा क्यूस्टन मैंने मोस्ट इंपॉर्टें करना है अब यहां कि जो प्रशन है सारे प्रशन चार चार नंबर के तयार हो रहे हैं पयरे बचिखे साइन हे बसित ङुकैने है응 प्रवाइन इस बात को हुम को किवल ध्यान देना पड़े बस बहुत रहा ही जवर जशस्वाल है अगर आप चाहो तो इसको हम दो हल कर सकते हैं, बहुत ही आसा है, फुरा सा आपको ऐसा अजीब सा लग रहा होगा, तो इसके लिए बात कर रहा हूं, प्यार बच्छो, तो ध्यान से देखें, क्या कहता है, जैसे कि ये साइन, यहां देखें, साइन, ए माइनस बी एक्वल ट कि आजायेगा, तीस समी करण नमबर एक, ऐसे अगला दिया है, कॉस A प्लस B, A प्लस B एक्वल टू कितना है, एक बटे दो, इसे हम क्या लिखेंगे, एक बटे दो को साथ लेख सकते हैं, प्रवच्छो, तो कॉस A प्लस B एक्वल टू कितना हो जाएगा, कास साथ हो जाए आगर मैं इनको जोड़ दू नको जोड़ दू to b b gdy हो जाएंगा समय कराइब एक प्लस दो से तो a मैंपने बिल्था है और a अ सदम बिल्था बड़ाबर कितना जोड़ेंगे चीक जार बच्छो यह तू it किनी आ जाएगा छेकंछ एक इसको हल कर सकते अगला क्या कर राइब शुर माइनस एक चार को जोन आले रेखाकंड बहुत ही जबर्जस्थ प्रश्ण प्रष्ण है ध्यान के धियान्य थे आपको पढ़ाया गया, वहां से जाके देख सकते हैं, अगला क्या करा, कि चित्र में ABC, APQ समरूप है, ABC, ये वाला त्रिफुज इसके समरूप है, आगे करा, कि जहां BC 8 है, BC कितना 8 है, यहां से लेके यहां तक 8 है, BC आपका 4 है, BA 6.5 है, ये 6.5 है, AP आपका 2.8 है, तब CA और EQ, CA और EQ, यानि ये आपको बताना है, प्यारे बच्चों, CA और EQ आपको बताना है, तो बहुत ही बहतरीन सवाल है, ये दोनों तरिफुज अगर समानुपाती हैं, तो इनकी संगत भुजाओं का जो अनुपात होता ह वो आपस में बराबर होगा, प्यारे बच्चों, इस बात को हम ध्यान देंगे, तो अगर देखिए, इनका इनके अनुपात के बराबर होगा, इनका इनके अनुपात के बराबर होगा, इनका इनके तो आराम से हम हल करना चाहिए, बिल्कुल हल कर सकते हैं, प्यारे आगे समी करन को हल किजे तो बहुत ही बेतरीन सवाल है इसको आप जरूर हल किजी प्यार बच्छों देखे दिख रहा है ना आप यह जरूर तयार कर लिजिए ऐसे प्रशन आपके एक्जाम पूस्ता देखे अगला प्रशन पाँ आठ नमबरों के जो प्रशन है प्यारे हो जाता तो ग्यांत किजी नाओ को पूल तक पहुशने कितना समय लगए बहुत ही बढ़िया सवाल है प्यार बच्छों आठ नमबर का कई बार यह एक्जाम में पूछा गया इसको आप जरूर तयार कर लेना प्यारबच्छों अगला एक नाओ की सांत जल में चार किलो मे अगला क्या करा है कि एक ठोज खिलावना एक अर्दगोले आकार का है जिस पर एक लंबरती संकु आरोपी थे इस संकु की उचाई 2 cm आधार का ब्यास 4 cm इस खिलावने पर के परियत तो बेलनी पर खिलावने का अतनों का अंतर प्यारबच्छों मोस्ट इंपॉर्टेंट यह प्रस्ण है इस प्रस्ण को गौर से देख लिजी यह प्रस्ण भी मैंने भी इंपॉर्टेंट ऑले क्यूस्ट के लेश्ट में बताया अगर आप नहीं सॉल्व कर पाते तो आप वहां से जाके इस प्रस्ण को जरूर देख लिजएगा प्यरबच्छों आगला लास्ट इस प्रकार प्यरबच्छों आपका यह जो मॉडल पेपर है वो पूर्ण रोप से समाप्त होता है प्यरबच्छों आई हो